नमस्कार, मैं हूं अंजू और आप देख रहे हैं india khabar 24 news. आइए रुक करते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों की ओर। नगरगंज बासोदा के स्थानीय राम जानकी मंदिर गांधी चौक में एक भव्य कलश यात्रा प्रारंभ हुई। इस कलश यात्रा में माताएं बहनें पीले वस्त्र धारण कर अपने सिर पर कलश अपने सिर पर रखकर धारण कर चलती रही थी।
डीजे की धुन पर बजने वाले भजनों पर सभी नाचते घूमते चल रहे थे। यह कलश यात्रा कथा स्थल पर पहुंची, जहां पर आज प्रथम दिवस की कथा हुई। कथा के दौरान कथावाचक वृंदावन से पधारे पंडित श्री जुगल किशोर शास्त्री ने बताया कि श्री कृष्ण की आराधना प्रभावशाली है, तभी तो गीता में श्री कृष्ण ने खुद ही कहा है कि सभी परंपराओं और युक्तियां को छोड़कर जो व्यक्ति श्री कृष्ण की आराधना करता है उसके लिए सभी बाधाएं अवसर में और कांटे फूल में बदल जाते हैं। ब्रजवासी हमेशा श्री कृष्ण की किसी न किसी रूप से आराधना करते हैं, इसलिए ब्रज में किसी कोई संकट प्रभु पैदा नहीं होने देते। इसी प्रकार भक्तों के जीवन में भी प्रभु संकट नहीं आने देते। साथ ही उन्होंने बताया कि जब संकट में भागवत वाणी का श्रवण होता है तो वह संकट भी टल जाते हैं। राजा परीक्षित से भी जब ऋषि का अपमान हो गया और ऋषि से सात दिन में मृत्यु का श्राप मिला तो सभी ऋषियां टेक सभी ऋषि मुनियों और महापुरुषों ने मुक्त के जो उपाय बताए वह प्रभावहीन रहे। जब सुखदेव महाराज ने उन्हें भगवान परायण हो कथा का कहा तो उन्होंने कथा करवाई, जिससे उनकी सदिग्ध हुई कथा। कथा के दौरान भक्तों में भी उत्साह देखा गया। इस दौरान भजनों पर श्रद्धालु झूमते नाचते गाते नजर आए। कथा के मुख्य अजवाइन विजय अरोरा परिवार द्वारा भी कथा के दौरान बड़े भक्ति भाव से परिवार सहित कथा का श्रवण किया। सचिन दीक्षित की रिपोर्ट।